हेलो एवरीवन, जब लगी हो आपको जोरों की भूख और पेट भरने के साथ साथ कुछ चटपटा भी खाने का मन हो तो फ्रेंड्स इससे बेहतरीन रेसिपी आपके लिए कोई हो ही नहीं सकती। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करूंगी बहुत ही चटपटी और healthy recipe. यह रेसिपी आपको बहुत पसंद आने वाली है, तो चलिए देरी किस बात की बनाना देख लेते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ गेहूं का आटा ले लिया है फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसे मैदे से भी बना सकते हैं। तो गेहूं के आटा को पहले अच्छे से छान लेना है, फिर दो कप मैंने मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और दो चम्मच इसमें मोयन के लिए रिफाइंड तेल डाल देंगे। अब इसे हाथों से अच्छे से मसलते हुए इसका अच्छा सा मोयन बना के तैयार कर लेंगे। तो जितना अच्छे से इसको क्रम्बल करते हुए मसलेंगे बहुत ही परफेक्ट मोयन बन जाएगा। तो हल्की सी मुट्ठी बांधने पर भी इसकी बाइंडिंग अच्छी हो रही है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका हम थोड़ा सा कड़क डो बना के तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, जैसे हम रोटी के लिए डो बनाते हैं उससे थोड़ा सा टाइट डो बना के तैयार करेंगे। तो अब हम इसे ढक के 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देते हैं। अब इसकी फीलिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ उबला हुआ आधा कटोरी कॉर्न ले लिया है, आधा कटोरी शिमला मिर्च को बिल्कुल बारीक काट के ले लिया है, आधा कटोरी टमाटर को काट के ले लिया है, बिल्कुल पका हुआ टमाटर लेना है, और आधा कटोरी ही हमने प्याज को बारीक काट के ले लिया है। स्वाद के अनुसार इसमें हरी मिर्च काट के डाल देंगे, आधा चम्मच दरदरा कूटा हुआ लहसुन, बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती डाल देंगे। और इसमें हम डालेंगे फ्रेंड्स इसके फ्लेवर को बढ़ाने के लिए यहाँ मैंने पनीर ले लिया है। तो पनीर आपको जितना कम या ज़्यादा लेना है उस हिसाब से पनीर आप ले सकते हैं। मैंने यहाँ 100 ग्राम पनीर लिया है और इसको कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहें तो इसे मैश करके भी डाल सकते हैं, लेकिन कद्दूकस करने से बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है और इसमें कोई लम्स या बड़ी गांठें नहीं रहती हैं, सब इक्वल कद्दूकस हो जाता है। अब हमने उबला हुआ एक मीडियम साइज़ का आलू ले लिया है, इसे भी हम ग्रेट करके डाल देंगे। आलू को अच्छे से ग्रेट करके डाल देना फ्रेंड्स। अब हम डालेंगे इसमें स्वाद के अनुसार नमक। नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हमने आटे में भी थोड़ा नमक डाला है। तो आधा चम्मच इसमें चाट मसाला डाल देंगे, आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स ये बहुत कम मसालों के साथ बहुत ही चटपटा और हेल्दी नाश्ता बनके तैयार होता है। आपको जो सब्जियां पसंद है वो सब्जियां डाल सकते हैं, लेकिन ये सब्जियां इसके लिए बहुत ही परफेक्ट है। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद फीलिंग को अब हम साइड में रखेंगे और डो को देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स डो बहुत अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसे हम थोड़ा सा लंबा करेंगे और इसमें से छोटी-छोटी लोइयां निकाल के रख लेते हैं। अब हम इसे साइड में रखेंगे, ढक के रख देंगे और एक लोई लेके इस तरीके से गोल करके हम फ्लैट करेंगे और थोड़ा सा सूखे आटे की डस्टिंग करके इसको हम बेल के बड़ा कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, बेलते टाइम इस बात का ध्यान रखना है कि साइड जो है वो थोड़ा सा पतला बेलिएगा, बीच में हल्का सा मोटा बेलिएगा। तो साइडों को पतला बेल लेना है। तो देखिए हमने इसको बेल लिया। अब जो फिलिंग है इसके बीच में रखेंगे। दो चम्मच भर के हमने फिलिंग इस पर रख दिया है और अच्छे से इसको सेट कर लेना है। एकदम गोल इसे शेप दे देना है। हाथों की हेल्प से हम इसे बिल्कुल गोल शेप में कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल गोल कर लेंगे और अब हम इसे काट लेंगे। तो काटने के लिए फ्रेंड्स आप पूरा जहां हम फिलिंग रखे हैं वहां से मत काटिएगा, आधा इंच छोड़ के ही इस पर इस तरीके से चारों तरफ कट कर लीजिएगा रोटी को। जब आप अच्छे से इसको काट लीजिएगा तब चारों तरफ पानी लगा दीजिएगा, जिससे ये बहुत अच्छे से चिपकेगा। तो एक एक अब हम इस पोर्शन को उठाएंगे, यानी जो हमने कट किया है एक एक पार्ट को उठा के और इस पर रखते जाएंगे। इस तरीके से जहां आपको लगे पानी कम है वहां फिर से आप पानी लगा के और इसको इस तरीके से सेट कर लीजिएगा। तो चारों तरफ से हम एक एक पट्टी उठाते हुए और इस पर चिपकाते जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने चारों तरफ से इसको चिपका दिया है पानी लगा के और ये बहुत ही परफेक्ट एकदम फीलिंग वाला ये हमारा नाश्ता बनके तैयार हुआ है। तो आप चाहे तो इस नाश्ते को इस तरीके से बना सकते हैं या इसे लॉलीपॉप का शेप देने के लिए इसमें आइसक्रीम स्टिक लगा सकते हैं, जो बच्चों को बहुत पसंद आता है। तो इसके लिए भी मैं बताती हूँ कि कैसे आपको आइसक्रीम स्टिक इसमें सेट करना है। तो जैसे हमने पहले वाले नाश्ते में फिलिंग को बीच में रख के और चारों तरफ से गोल कर लिया था और इस तरीके से कट का निशान लगा लिया था, सेम वैसे ही इसमें भी कर लेना है। अब हम लेंगे आइसक्रीम स्टिक और जहां हमने कट का निशान लगाया है वहां हम इसे साइड में थोड़ा सा अंदर करते हुए इसे रख लेंगे और पानी फिर से हमें स्प्रेड कर लेना है। अब एक एक पट्टी को उठा के हम इस तरीके से चिपकाते जाएंगे। तो जैसे हमने पहले वाले नाश्ते पर पट्टी को चिपकाया था, सेम वैसे ही इस पर भी हम चिपका लेंगे। ये देखिए, और लास्ट वाली पट्टी को भी हम उठा के इस तरीके से चिपका लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया ये हमारा लॉलीपॉप बनके तैयार हुआ है। ये देखिए, तो इस तरीके से हम बना लेंगे। तो फ्रेंड्स अब हम तैयार करेंगे घोल। तो यहाँ मैंने दो चम्मच मैदा ले लिया है, आप चाहें तो गेहूं का आटा भी ले सकते हैं और इसमें थोड़ी सी धनिया काट के डाल दिया है। और अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका घोल तैयार करेंगे। तो घोल बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। तो हमारा नाश्ता भी बनके इधर रेडी हो गया है और घोल भी हमारा बन गया है। तो फ्रेंड्स, आगे का प्रोसेस कैसे करना है वो भी मैं आपको डिटेल बताऊंगी, वीडियो में आप कंटिन्यू रहिएगा। तो ये लीजिए, हमारा सारा नाश्ता परफेक्टली बन चुका है। ये जो मैंने बिना स्टिक का बनाया है वो है। तो जो घोल हमने तैयार किया है उसको एक बार अच्छे से और मिक्स कर लेंगे और इसमें नाश्ते को अच्छे से डिप करेंगे। ये देखिए, अच्छे से डीप करने के बाद इसे फोर्क या स्पून से ऐसे उठा के जो एक्स्ट्रा घोल है उसे हम निकाल देंगे और गरम तेल में इसको डाल के हम फ्राई करेंगे। तो तेल बहुत ज़्यादा धुआंधार गरम नहीं होना चाहिए, नहीं तो बहुत जल्दी ये जल जाएगा। बस मीडियम हॉट से थोड़ा सा ज़्यादा गरम होना चाहिए। अब इस तरीके से जब नाश्ता एक तरफ से सिक जाएगा तब हम इसे अलटते पलटते हुए सेक लेंगे। बहुत आराम से ये सिक जाता है और खाने में तो बहुत टेस्टी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा कलर इसमें आ गया है। अब हमारा नाश्ता बहुत अच्छे से सिक चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो एक एक नाश्ते को ऐसे करके हम तेल से निकाल लेंगे। ये देखिए, थोड़ा सा आप कलछी या स्पैचुला को तिरछा कर लीजिएगा जिससे एक्स्ट्रा तेल इसका निकल जाएगा। तो सेम इसी प्रोसेस से दूसरे बैच को भी हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, और फ्रेंड्स अब चलते हैं सर्व करने के प्रोसेस में। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा लाजवाब ये लॉलीपॉप नाश्ता बनके तैयार है। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है क्योंकि पनीर के साथ आलू और हेल्दी सब्जियां इसमें हैं, तो खाने में बहुत ही टेस्टी है। और साथ-साथ बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी क्योंकि हमने इसमें कोई बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा मसाला नहीं डाला है। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ एक तोड़ के भी दिखाती हूँ कि अंदर से इसकी फीलिंग कैसी है। खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। तो यहाँ मैं एक तोड़ के आपको दिखाती हूँ, अलग से और भी मैं बना के रखी हूँ। तो ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, अंदर से इसकी फीलिंग एकदम देखने लायक है, बहुत ही मज़ेदार, यमी, माउथ वाटरिंग ये हमारा नाश्ता बनके तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसे हरी चटनी के साथ या टोमेटो सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, नाश्ते की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसे ही लेटेस्ट और यूनिक रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री हरि।